आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है, कह रहे हैं निम्न में से किसे उत्परिवर्तन कहेंगे। चार ऑप्शन है, कह रहे हैं अर्ध सूत्रण में गुणसूत्रों की संख्या का आधा होना, दूसरा कह रहे हैं सूत्र युग्मन में, ठीक है, यहाँ पर क्रोमोसोम की संख्या का दुगना होना, ठीक है, तीसरा है केंद्रक में किसी अतिरिक्त गुणसूत्र का होना, चौथा है उपरोक्त में से कोई भी उत्परिवर्तन नहीं है, ठीक है। देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ पर जो बोला गया उत्परिवर्तन, ठीक है, उत्परिवर्तन का मतलब होता है किसी जीव के डीएनए या कह सकते हो गुणसूत्र या जीन में, ठीक है, गुणसूत्र या जीन में कह सकते हो होने वाला अचानक परिवर्तन क्या कहलाता है, उत्परिवर्तन कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो गुणसूत्र है इसके कह सकते हो संख्या में परिवर्तन हो सकता है, ठीक है, इसके कुछ भाग में परिवर्तन हो सकता है, कुछ भाग हट सकते हैं, कुछ भाग यहाँ पर जुड़ सकते हैं इस तरह से, ठीक है। तो देखेंगे कौन सा ऑप्शन हमारे यहाँ पर सही होगा। सबसे पहले कह रहे हैं अर्धसूत्रण, यानी जो अर्धसूत्री विभाजन होता है उसमें गुणसूत्रों की संख्या का आधा होना। तो जैसे टू एन था जीव में, जीव के यहाँ पर गुणसूत्रों में, तो जब संतति बना तो इसमें गुणसूत्रों की संख्या क्या हो गई, आधी हो गई, यानी एन हो गई, यानी छियालीस था मानव के केस में तो इसमें तेईस हो गया। तो ये उत्परिवर्तन नहीं है, ठीक है। ये कह सकते हो एक प्राकृतिक यहाँ पर कह सकते हो यहाँ पर फिनोमिना है या घटना है जिसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी हो रही है, ठीक है। तो ये यहाँ पर विभाजन के दौरान आधा हो रहा है, ना कि यहाँ पर अचानक परिवर्तन हो रहा है, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। दूसरा सूत्र युग्मन में, ठीक है, सूत्र युग्मन जो होता है, ठीक है, इसमें कह सकते हो क्रोमोसोम का यहाँ पर क्रोमोसोम की संख्या का दुगना होना। तो यहाँ पर सूत्र युग्मन मतलब कॉन्जुगेशन बोल सकते हो, दो चीज़ों को आपस में मिलना। तो कॉन्जुगेशन में क्रोमोसोम की संख्या का दुगना होना, तो यहाँ पर क्रोमोसोम संख्या क्या हो रहा है, दुगना हो रहा है, मतलब संख्या में बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर उत्परिवर्तन नहीं, क्योंकि यहाँ पर अचानक परिवर्तन नहीं हो रहा है, संख्या बढ़ा रहे हैं, ठीक है, विभाजन होने के लिए, तो ये भी गलत हो जाएगा। तीसरा कह रहे हैं केंद्रक में किसी अतिरिक्त गुणसूत्र का होना। तो यहाँ पर जैसे टू एन था, ठीक है, अतिरिक्त का मतलब क्या है, जो था उससे ज़्यादा, टू एन था तो प्लस एक और बढ़ जाए इस तरह से। तो केंद्रक में किस, किसी अतिरिक्त गुणसूत्र का होना क्या कहलाता है, उत्परिवर्तन कह सकते हैं, क्योंकि संख्या में परिवर्तन हो रहा है, तो ये राइट होगा। और चौथा कह रहे हैं उपरोक्त कोई भी उत्परिवर्तन नहीं है, तो ये भी गलत हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हमारा कौन सा होगा, थर्ड होगा, फर्स्ट सेकंड फोर गलत हो जाएगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।